पुरानी नाकराणी वसिस नई नाकराणी आज के यूग को अगर देखा जाए तो जहां जितनी इज़द सास ससुर की नहीं की जाती, उतनी इज़द घर में काम करने वाली नाकराणी को दी जाती है आरे भाई, और देखी क्यों ना, आखिर वही तो है जो बहूं का बोज कम करती है वारना ससुराल वाले तो काम बढ़ाती है, इसलिए बहूं को कुछ भी कह लो, बस उनकी नाकराणी को कुछ ना कहना बर्शा, जो अपने पती के साथ रहती थी या नाकरी भी करती थी, उसके लिए उसके घर में काम करने वाली नौकराणी, उसकी साब से प्रियत थी क्योंकि वही तो एक थी, जो उसका सारा काम और घर अच्छे से संभाल लेती थी कमला, आज प्लीज मेरा कमरा साफ कर देना, मुझे तो वक्ती नहीं मिला साफ करने का अरे कोई नहीं दीदी, मैं कर लेगी, आप जाओ थांक यू, मैं शाम को आते वक्त तुमारे लिए बर्गर ले आओंगी, हां, तुम्हें पसंदे ना और न, वो फ्रेंच फ्राइज भी दीदी अब, ठीक है, लियाँगी, और शाम का खाना भी बना देना, आज दीपक भी आफिस से जल्दी आने वाले हैं ठीक है दीदी वर्षा कमला को काफी अच्छी तरह से रखती थी कमला को भी वर्षा के घर काम करना पसंद था, क्योंकि वर्षा उसे पगार तो अच्छी देती ही थी उपर से काफी सारी चीज़े लेकर भी दिया करती थी कमला वर्षा के घर करीब दो सालों से काम कर रही थी और सारा काम अच्छे से संभाल भी लेती थी पर आज कमला ने वर्षा से कुछ ऐसा कहा जिसे सुनकर वर्षा काफे टेंशिन में आगे ये तो क्या कह रही है कमला तो काम छोड़ रही है हाँ दी-दी, मेरी शादी होने वाले है न तो मेरे को काम तो छोड़ना इच पड़ेगा पर शादी के थोड़े वक्ट की बाद फिर से काम शुरू कर देगी मैं और तब तक मैं क्या करूँगी तो जानती है ना मैं जॉब करती हूँ मुझे घर के काम और खाना बनाने के लिए कोई तो चाहिए न मैं समझती है दिदी पर मैं क्या करीगी अब तीन-चार महिने में काम फिर से शुड़ो कर देगी बोल रहे लिए न पक्का दिदी तीन-चार महिने तक मैं कैसे संभालूँगी सब कुछ कमला के जाने के बाद वर्षा ने काफी सारी नई काम वालियों को पूछा पर किसी के कुछ नख रहे तो किसी के कुछ पर जब उसने इमली से बात की तो वर्षा को वो काफी सही लगी और उसने इमली को काम पर रख लिया इमली ये ले तेरे लिए पानी पुरी है खाले फिर काम कर ठीक है दीदी आप कितने अच्छे हैं मुझे बहुत मज़ा आता है आपके घर काम करने में अच्छा अच्छा चल अच्छा है तुँ यहां सैट हो गई है वैसे तो कमला ने कहा था कि वो जल्दी ही वापस आ जाएगी पर अब एक साल हो गया है वो आई नहीं लगता है अब तुझे ही यहां काम करना पड़ेगा इसका मतलब दीदी आपने मुझे पॉमिनेंट रख लिया अहां ऐसा ही समझ ले चलो फेर तो मैं यह पानी पर खाई लेती हूँ वर्षा ने इमली को कहतो दिया कि अब से वो परमिनेंट है यहां पर उसके कुछ दिन बाद ही कमला वापस आ गए अब वर्षा को दोनों को हैंडल करना मुश्किल हो रहा था आप ऐसे कैसे कर सकती हो दीदी अब दो आपको बोला इछत्ता ना कि मैं आएगी वापस अरे पर तू आई तो हो नहीं ना एक साल तक तक मैंने इमली को रख लिया और वो भी ऐच्छा काम करती है सारा गर संभाख लेती है था अच्छा काम करती ही दीदी यह देखो मैं दिखाती है आपको यह देखो जाले ऐसे पड़े ऐसे उपर टेबल भी अच्छे से साफ नहीं केला है और काना यह कोई काना बना है दीदी बलकुँ स्वाधिछ नहीं है फीका है एक्दम मैं होती थी तो कितना अच्छा काना आप वो खिला दीदी अब दीखो आप कितने कमजोर हो गए लिए दीदी अरे नहीं नहीं कमला इमली भी बहुत अच्छा काना बनाती है और घर का काम भी अच्छा करती है हाँ दीदी अब तो आपको वही चच्ची लगेगी आप भूल गे लिए क्या कि बे और आप बैठके कईसे घप्पे बारते थे अरे अरे कमला रो मत ठीक है मैं इमले से बात करती हूँ कि तो काम पर वापस आना जाती है बस आदी दे करो बात कमला के आजाने से वर्षा धर्म संकट में पढ़ गई थी उसने कमला को तो कह दिया कि वो इमले से बात करेगी पर जब वो इमले से बात करने लगी तो यह कैसे बात कर रहे हो दीदी आप अभी कुछ दिन पहले ही तो आपने कहा था कि मैं ही इधर permanent काम करेगी मैं तो आपको उपनी बड़ी बहन मानती हूँ आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो हाँ मैं जानती हूँ इमली पर वो कमला ना मेरी पुरानी काम वाली है बहुत टाइम उसने यहां काम किया है क्या खाक काम किया है दिदी मैं जब यहां आई तो कुछ भी साफ नहीं था सब कुछ गंदा रखती थी वो रसोई भी मैंने कितने अच्छे से साफ की है और तो और यह देखो अब कितने तंदरुस्त हो गया हूँ पहले तो कितने कमजोर लगती थी अरे कहां फस गई ये दोनों तो एक दुसरी के लिए बिल्कुल एक जैसा ही बोल रही है दोनों मैंसे किसे ना कहूँ और किसे अरे इमली ऐसा नहीं है कमला सच में बहुत अच्छा काम करती थी और मेरा पूरा घर वही संभालती थी अरे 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 ऐसा नहीं है इमली तो रो मत करती हूं मैं कुछ वर्षा ने कमला और इमली दोनों से बात करने की कोशिश की पर दोनों मानने को तयार नहीं थी अब उसे समझ में नहीं आ रहा था कि दोनों को कैसे समझा है और वो ये सोची रही थी कि कमला दूसरे दिन से काम परा गए अरे कमला तुम यहां अरे दिदी आप पी ने इस तो कहा था वो मुझे कामपी से निकाल नहीं सकती समझी तो वो मुझे भी निकाल नहीं सकती समझी उन्होंने मुझे से कहा कि वो तम से बात करेंगी अथ तो मुझे से बात की ना कि वापस आजा कामपर इसको निकाल रहे लिए मैं अरे देखो तुम दोनों मेरी बात सुनो दीदी मैं जानती है ये जबर्दस्तियां काम कर रहे लिए ना मैं या फिर तू जबर्दस्तियां आ गई है वापस मैं इदर दो साल से काम कर रहे लिए थी दीदी के पास तो मैं इच काम करेगी तुने अपना काम छोड़ दिया था और मैंने संबाला है सब कुछ यहां पर चल निकल तू यहां से पूजाती है या फिर मैं मैं क्या तू क्या कर लेगी प्लीज प्लीज तुम दोनों चुपो जाओ मेरी आखों में तो आसु ही आगे तुम दोनों को मेरे घर काम करते देख इसलिए मैं तुम दोनों से एक बात कहना चाहती हूँ फिर तुम डिसाइड करना कि कौन यहां काम करेगा हाँ दीदी बोलो ना दीदी आप बोलिये तो सही काम तो मैं ही करेगी इदर मेरे और मेरे पती की नौकरी चली गई है और जब तक हम दोनों की नई नौकरी नहीं लग जाती है तब तक मैं तुम दोनों को पगार नहीं दे पाऊंगी मुझे पता है तुम दोनों मुझे बड़ी बेहन मानती हो अब बताओ कौन करेगा यहां नौकरी पगार बिना इतना काम कौन करेगा है मैं ही निकल लेती हूँ पैसे नहीं और इतनी मैनत नहीं नहीं मैं ही किसक लेती हूँ इदर से दीदी मैं किसी का न काम नहीं चिलने को चाती अब इसी से कामगर वालो अरे नहीं नहीं ये इधर पहले से काम करती आई है दीदी आप इसी को रखो मैं तो अभी अभी आई हूँ ना नहीं इमली तू कर ले काम मेरे को एक दो और घरों के भी काम है मैं चलती है दीदी अरे सुनतो दीदी मैं ये बोल रही थी कि मेरी भी शादी की बात चल रही है मैं भी काम छोड़कर जानी वाली थी आप कोई और रख लो ना मैं चलती है या दीदी आप ध्यान रखना अपना अरे सुनो तो सही दो नो हालो सुनीता तू आजाना कल से काम पर हाँ मेरी जो मुसिबत थी ना अब तो वो सौल हो गई है